शावर लेकर वो शानों पर तौलिया रगड़ते बाहर निकला था। स्याह बाल माथे पर चिपके हुए थे। चेहरे पर छाई सर्द मोहरी उसके चेहरे की दिलकशी को कई गुना बढ़ा गई थी। वो लब भींच कर पूरे कमरे पर एक नज़र दौड़ाए कुछ चौंका। नज़रें सोफे के सामने मौजूद टेबल पर रखी ट्रे पर गईं। गुलबहार खान कहीं भी नहीं थी। वो मुट्ठियों में तौलिया भींचते पूरी कुव्वत से सोफे पर मारता दरवाजे की सिम्त बढ़ा, मगर अचानक ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उसके कदम थमे। वो भीगे चेहरे समेत बाहर निकली। पहले वाला लिबास तब्दील करके उसने खुश्क लिबास ज़ेब तन किया। स्किन कलर की बड़ी सी शॉल में उसका छोटा सा वजूद पूरी तरह छुप गया था। वो बेड की जानिब बढ़ी जब बहराम ने उसे पुकारा, रुको, किसकी इजाज़त से वहाँ जा रही हो? बहराम खानज़ादा की सर्द आवाज़ पर वो लब भींचे एकदम से मुड़ी। चेहरे की रंगत बुखार के सबब हद दर्जा सुर्ख हो रही थी। बहराम उसकी भीगी आंखों में देखता लब सख्ती से भींचते सोफे पर बैठा। जब तक मैं खाना नहीं खा लेता तुम यहीं खड़ी रहोगी। वो उंगली के इशारे से उसे वार्न करता खुद सोफे पर बैठा था। गुलबहार उसे एक नज़र देखते सर खामोशी से झुका गई। मुकाबिल बैठे शख्स की नफ़रत भरी नज़रें, उसका सर्द लहजा गुलबहार खान को रोने पर मजबूर कर रहा था, मगर वो मजबूत बने वहीं खड़ी सर झुका गई। थोड़ी ही देर में वो खाने से फारिग हुआ उठा। गुलबहार खान बर्तन ट्रे में रखते कमरे से बाहर निकली। बहराम खानज़ादा की नज़रों ने संजीदगी से उसकी पुश्त को देखा। वो वापस लौटी तो रो रो कर आंखें लाल हुई पड़ी थी। रोशाबा खानम ने उसकी खूब तज़लील की थी। उसके लिए चाय बनाते उसका हाथ बुरी तरह जल गया था। उसने सारी ज़िंदगी कभी चूल्हे को छुआ तक नहीं था। चाय बनाना तो दूर की बात थी, मगर वो चुपचाप उनके ताने सहती रही थी। अब भी वो रोती हुई अपने हाथ पकड़कर बेड पर बैठी थी। स्टडी रूम से निकलता बहराम उसकी सिसकियों की आवाज़ पर सख्त गुस्से में उसकी सिम्त बढ़ा, मगर बेड के नज़दीक जाते उसकी निगाह गुलबहार खान के जले हुए हाथ पर पड़ी जहां बड़े बड़े छाले बन रहे थे। ये क्या किया बेवकूफ़ लड़की? बहराम खानज़ादा भूल गया था। वो कमरे में अपना मोबाइल फ़ोन और सिगरेट लेने लौटा था। वो उसे सख्त गुस्से से झिड़कता तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ा, जो उसकी आवाज़ पर भीगी नज़रों से उसे घूरती और भी ज़ोर से रो दी। बहराम दराज की तरफ बढ़ा। फर्स्ट एड बॉक्स निकालते वो मरहम निकालता उसके करीब बैठा। नहीं, दर्द है खान, छोड़ो। वो दर्द से बिलखती अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश में मज़ीद रोने लगी। बहराम ने झुंझलाहट से उसे घूरा। खबरदार जो अब हाथ खींचा, जान निकाल दूंगा वरना मैं तुम्हारी। वो अचानक उसकी हसीन आंखों में देखते सख्ती से बोला तो गुलबहार खान सहम कर भीगी खौफजदा नज़रों से उसे देखे गई। उन भीगी आंखों में ठहरे आंसू बहराम खानज़ादा के दिल में अलग तूफ़ान बरपा कर गए थे। वो सर झुकाए अब नरमी से मरहम उसके हाथ पर लगाने लगा, जिसकी सिसकियां बहराम को बहुत पीछे धकेल गईं। कैसे जलाया हाथ? दाहिनी आईब्रो उचकाते वो सख्त लहजे में मुस्तफसर हुआ। गुलबहार खान ने उसे भीगी नज़रों से देखते अपना हाथ बुरी तरह से खींचा। सर से चादर ढलकी थी। बहराम खानज़ादा की नज़रें गुलबहार खान की गर्दन पर जम सी गईं, जिसे महसूस करते वो जल्दी से दूसरे हाथ से दुपट्टा दुरुस्त करते बेड से उठते दूसरी सिमत अपनी जगह पर लेटी।
उठो और ये दवा खाओ। वो जानता था दर्द के सबब उसे सारी रात नींद नहीं आने वाली थी। जभी पेन किलर के साथ उसने नींद की आधी गोली भी उसके हाथ पर रखी और पानी से ग्लास उसके लबों को लगाया, जिसे वो चुपचाप पीते जल्दी से कंफर्टर में मुंह छुपा गई। उसकी एहतियाती तदाबीर पर वो सुर्ख नज़रों से उसे घूरता रह गया। ग्लास मेज़ पर रखते वो स्टडी रूम से लैपटॉप उठाता बिस्तर की तरफ बढ़ा था। बेड क्राउन से टेक लगाते उसने लैपटॉप खोला। फ़िलहाल उसे अपने जहन को मसरूफ़ रखने का इससे बेहतर कोई ऑप्शन नहीं मिला था। थोड़ी ही देर में उसके सोने का एहसास हुआ तो लैपटॉप बेड पर रखते उठा। गुलबहार खान के करीब जाते वो आहिस्तगी से कंफर्टर उसके चेहरे से उतार गया। रो रो कर सारा चेहरा सुर्ख हो रहा था। बहराम ने हाथ बढ़ाते उसकी पेशानी पर रखा। बुखार अब भी था। लब भींच कर गहरी सांस भरते उसकी गर्दन पर चिपके बालों को नरमी से हटा गया। मरहम उंगली पर लगाए उसने गुलबहार खान की शफाफ गर्दन पर दिए अपने ही ज़ख्मों पर मरहम लगाया। उसे कोई दुख या अफसोस नहीं था, बस वो उसे जल्द अज जल्द ठीक होता हुआ देखना चाहता था ताकि फिर से नए सिरे से तकलीफ़ दे सके। वो अंदर ही अंदर खुद को तसल्ली देते उसके मासूम चेहरे को एक नज़र देखता झुंझला कर लैपटॉप उठाते स्टडी रूम में बंद हुआ। कमरे में रहना उसके लिए मुहाल हो रहा था और बेहतर यही था कि फ़िलहाल वो गुलबहार खान से दूर है। कम अज़ कम आज की रात उसका दूर रहना ही बेहतर था। मैं अकेला चला जाता हूँ मोरे, बख्त को रहने दे। लब भींचे वो संजीदगी से अपनी नज़रें झुकाकर गोया हुआ तो अलमारी में कुछ ढूंढती बारीना खानम के हाथ एक पल को थमे। वो क्यों नहीं जाएगा? हमारा भाई ने इतना चाव से तुम्हारा और तुम्हारा दुल्हन का दावत किया है दरक, तुम दोनों जाएगा। वो अलमारी ज़ोर से बंद करते उसकी जानिब मुड़ी, जिसने कुछ कहना चाहा मगर फिर खामोशी से गहरी सांस भरते रह गया। दरवाजे पर दस्तक हुई थी। बख्त सलाम करती अंदर दाखिल हुई तो दरक की मौजूदगी महसूस करते उसके चेहरे पर करख्तगी सी छाई। आपने याद किया चची? वो बमुश्किल अपने आप को संभालते संजीदगी से गोया हुई। हाँ यहाँ बैठो, हम कुछ देना चाहता है तुम्हें। वो उसे सरता पैर बगौर देखते संजीदगी से बोली। बख्त चारों नाचार दरक खानजादा के करीब बराजमान हुई। यह हमारा शादी का निशानी है, हमारा मोरे ने यह हमें दिया था और हमने अपना दोनों बहुओं के लिए एक एक कंगन संभाल कर रखा है। ज़रक तो नहीं, अलबत्ता दरक का शादी हुआ तो इसलिए ये अब तुम्हारा हुआ। वो खूबसूरत कंगन दरक की तरफ बढ़ाते हुए बोली। आंखों में सर्द मोरी थी मगर वो बेटे की खुशी को अपनी खुशियों पर तरजीह देने का फ़ैसला कर चुकी थी। दरक अपना औरत को अपना हाथों से पहना हुआ ये कंगन। बारीना खानम दरक को घूरते हुए बोली जो कंगन बख्त की जानिब बढ़ा रहा था। मोरे के हुक्म पर उसने बख्त का हाथ थामे नरमी से वो कंगन उसकी कलाई की जीनत बनाया। आज रात तुम दोनों का दावत है हमारा भाई के घर, इसलिए तुम अच्छा सा तैयार होकर अपना मर्द के साथ शाम को रवाना होगी। आज रात वहीं क़याम है तुम दोनों को। वो बख्त और दरक दोनों से मुखातिब थी, जिन्होंने अचानक एक दूसरे को देखते नजरें चुराई। जी मोरे, आप बेफिक्र रहें, हम ज़रूर जाएंगे। दरक खानजादा माँ को देखते शाइस्तगी से गोया हुआ। बख्त कमरे में जाओ, मेरा और अपना लिबास निकालो। वो बख्त की तरफ मुड़ा, उसे संजीदगी से देखते वो दो टोक हुक्मिया अंदाज में बोला। बख्त उसे गुस्से से घूरती जी कहते उठी। दरक खानजादा माँ से इजाज़त लेता उनके कमरे से बाहर निकल गया।
सुर्ख रंग की खूबसूरत मैक्सी ज़ेब तन किए वो कब से अपना खूबसूरत सरापा शीशे में देख रही थी। थोड़ी देर पहले ही पार्लर वाली उसका हल्का फुल्का मेकअप करके गई थी। बख्तियार खान की बीवी उसे ज़रा खानज़ादा के कमरे में छोड़ गई थी। सारा कमरा खूबसूरती से सजाया गया था और अब बैठे बैठे वो थक गई थी तो उठते खुद को उसने भारी जेवरात से आज़ाद कराना चाहा, मगर आईने के सामने जाते ही वो ठिठक सी गई। ज़िंदगी में पहली मर्तबा वो इस कदर तैयार हुई थी। दुल्हन का लिबास उसके खूबसूरत बदन पर क़यामत, चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट फैली। वो हाथ बढ़ाते दुपट्टा अपने सर से उतारते कुर्सी पर रख गई। गर्दन में जगमगाता खूबसूरत नेकलेस उसका सांस बंद कर रहा था। जब ही उसने उजलत में हाथ पीछे की जानिब ले जाते नेकलेस को खोलना चाहा, मगर अचानक अपने गिर्द किसी के मजबूत हिसार को किसी के मजबूत हिसार को महसूस करते उसने झट से अपनी झुकी पलकें उठाईं। सुरमई आंखों में लगा गहरा काजल उसकी खूबसूरती को कई गुना तक बढ़ा गया था। दरखानी ने धड़कते दिल से अपने पीछे उभरते ज़रा खानज़ादा के अक्स को देखा, जो सफ़ेद शलवार कमीज़ पहने बेहद खूबरू दिख रहा था। इतनी भी क्या जल्दी है बेगम, कम से कम जिसके लिए तैयार हुई हैं उसे तो देख लेने दे। दरखानी के दोनों हाथ थामे वो झुककर उसके गुलाबी गाल पर लब रखते मखमूर लहजे में बोला। उसकी इस हरकत पर अगले ही लम्हे दरखानी की आंखें शर्म और घबराहट से झुकी थी। दिल दो सौ की स्पीड से धड़क रहा था। वो वो मुझे उलझन हो रही थी तो इसलिए बस। वो थूक निगलते नज़रें झुकाकर मिनमिनाई। ज़रक खानज़ादा तो उसके दिलनशी रूप को देखता बुरी तरह से घायल हुआ था। वो उसकी झुकी नज़रों को देखते उसे नरमी से कुर्सी पर बिठा गया। दरखानी की घबराहट अरूज पर थी। ज़रक खानज़ादा अब आहिस्तगी से उसके जेवरात उतारते उसके करीब घुटनों के बल झुका था। दोनों हाथ अपने हाथों में मजबूती से जकड़ते उसने मोहब्बत भरी निगाहों से उस परिविश को देखा, जिसे एक नज़र देखते उसका अपना दिल अपना नहीं रहा था। आज वो उसकी महरम बनकर उसके रूबरू थी तो दिल जैसे काबू से बाहर हो गया था। मैं ज़्यादा बड़े बड़े वादे नहीं करूँगा खानी, मगर मैं आज अपनी बीवी से एक वादा ज़रूर करूँगा। ताउम्र तुम्हारी आंखों में मेरी वजह से कोई आंसू नहीं आएगा। मैं तुम्हें खुद से बढ़कर चाहूँगा कि तुम ज़िंदगी के हर गम को मेरी संगत में भूल जाओगी। वो इन खूबसूरत नैन कटोरों में अपनी नज़रें गाड़े एक एक लफ्ज़ पर जोर डालते शिद्दत भरे अंदाज में बोला था। दरखानी की नज़रें एकदम से झुकी थी। इतनी मोहब्बत, इतना मान आज तक किसी ने नहीं दिया था उसे जितना उस शख्स ने उसे चंद दिनों में दे दिया था। मगरूर होना तो बनता था ना। बस मुझे कभी अकेला मत छोड़िएगा। वो भीगी आंखों समेत इतना ही बोली थी बस। ज़रा खानज़ादा ने मुस्कुराते हुए उसके हाथों को चूमते उसे खुद में भींच डाला। ज़िंदगी के उतार चढ़ाव तो हर किसी के लिए इम्तहान बनकर आते हैं, मगर एक मुखलिस शख्स का साथ, खुदा पर कामिल यकीन हमें आजमाइश और हर मुसीबत में सुरखरू करता है। दरखानी की आजमाइशों के सिले में खुदा ने उसे ज़रा खानज़ादा के साथ से नवाजा था और आगे आने वाले हर इम्तहान का सामना वो अपने शोहर की हमराही में खुश असलूबी से कर सकती थी। अब शदीद किस्म के ज़हनी दबाव में है आपकी वाइफ। मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप कुछ अरसे के लिए इन्हें किसी पुरसकून माहौल में ले जाएं।
दीदम का मुकम्मल चेकअप करने के बाद डॉक्टर साइका ने संजीदगी से दारियान को उसकी ज़हनी हालत की बाबत आगाह किया, जिसके खूबरू चेहरे पर ढेरों फ़िक्र अयां थी। मैं कोशिश करूँगा डॉक्टर, मगर कुछ अरसे के लिए मैं दीदम को कहीं भी नहीं ले जा सकता। वो पेशानी मसलते गहरी सांस भरते बोला। वो सच में इन संगीन सूरत हाल के बाइस दीदम को कहीं भी नहीं ले जा सकता था। वो अपनी हवेली में महफूज नहीं थी। कहीं बाहर ले जाने का मतलब उसे अपनों और दुश्मनों के सामने फेंक देना था, जो वो नहीं चाहता था। तो फिर आप कुछ ऐसा करें कि इनकी ज़िंदगी मसरूफ़ हो जाए। वो बार बार पुरानी चीज़ों को सोचने के बजाय अपनी मौजूदा ज़िंदगी पर तवज्जो दें। दारियान ने एक निगाह बेड पर बेहोशी की हालत में लेटी दीदम पर डालते सवालिया नज़रों से डॉक्टर को देखा। क्या मतलब? मैं भला कैसे इसे मसरूफ़ कर सकता हूँ? वो कैसे इन सोचों से छुटकारा हासिल कर सकती है डॉक्टर? वो सच में खासा मुतफ़िक्र था। मामलात उसकी सोच से बढ़कर पेचीदा हो गए थे। ये आपको मुझसे पूछने की ज़रूरत नहीं है मिस्टर दारियान खान, आप शोहर हैं और शादी के बाद एक औरत के लिए बच्चे से ज़्यादा खूबसूरत मसरूफियत और कोई नहीं हो सकती। डॉक्टर साइका की बात पर वो ठिठका। एक नज़र डॉक्टर को देखते उसने बेइख्तियारी में दीदम दारियान अब्बास खान को देखा। वो मासूम लड़की उसकी ज़िंदगी का सरमाया था। उसे महफूज रखने के लिए वो अपनी जान तक दे सकता था। यहाँ तो महज एक बच्चे की बात थी। शुक्रिया डॉक्टर, मैं कोशिश करूँगा कि दीदम ज़्यादा से ज़्यादा मसरूफ़ रह सके। सीने पर हाथ बांधे उसने दो टोक अंदाज में कहा तो डॉक्टर मुबहम सा मुस्कुराई। सर असबात में हिलाते वो उससे अलविदा लेते सीढ़ियों की जानिब बढ़ गए, जबकि दारियान काफ़ी देर वहीं खड़ा ये सोचता रहा कि अब उसे क्या करना चाहिए। हमारा हाथ छोड़ो तुम खान। गुलबहार की दबी दबी सिसकियों की आवाज़ पर उसकी नींद एकदम से खुली थी। सुर्ख आंखें रगड़ते उसने तकिए से सर उठाए उसे देखा जो अपना जला हुआ हाथ थामे बच्चों की तरह बिलख बिलख कर रो रही थी। थोड़ी देर पहले ही वो फजर की नमाज पढ़कर सोया था, तब तो बिल्कुल ठीक थी। बहराम आंखें रगड़ते हुए उठ बैठा। उसका हाथ जकड़ते उसने जैसे ही अपनी सिमत खींचा, गुलबहार खान रोते हुए चीखी। बहराम उसे सर्द वार्निंग देती नजरों से घूरते बगौर उसके जले हुए हाथ का जायजा लेने लगा। सोते हुए शायद उसका हाथ नीचे आया था, जब ही सारा हाथ बुरी तरह से सुर्ख पड़ा था। वो झटके से बिस्तर से उतरा। कमीज़ के बटन लगाते उसने उजलत में गाड़ी की चाबियां और वॉलेट उठाया। गुलबहार बस हाथ थामे सिसक रही थी। बहराम उसे संजीदगी से घूरते अलमारी की तरफ बढ़ा, मगर कोई भी शॉल या चादर उसे इस काबिल नहीं लगी जो उसकी बीवी ओढ़ सके। जबड़े भींचते वो अपनी स्किन शॉल निकालते वापस पलटा। भारी कदम उठाते वो बिस्तर तक गया। शॉल गुलबहार के कंधों पर ओढ़ाते वो बेड पर उसके करीब बैठा। गुलबहार घबरा कर उससे दूर खिसकी। उसकी हरकत बहराम खानजादा को सख्त झुंझलाहट में मुब्तला कर गई, मगर वो कुछ भी कहे बगैर अपने जूते पहनते उसकी चप्पल सीधी कर गया। अपनी शॉल उठाए उसने शानों पर ओढ़ते गुलबहार से कहा, जो बुरी तरह से रोती अपनी भीगी आंखें उठाए उसे घूरने लगी। बहराम गहरी सांस भरते झुका था। हम कहीं नहीं जाएगा तुम्हारा साथ, हम ठीक है, तुम चले जाओ हमारा सामने से। वो रोती हुई पीछे को खिसकते बुरी तरह चीखी। सारा खौफ डर कहीं जा सोया था। उसे याद था तो बस इतना कि उसे चोट बहराम खानजादा की वजह से आई थी और उससे बढ़कर वो उसे जिस बुरी तरह से हर्ट कर चुका था वो उसे ताउम्र माफ़ करने वाली नहीं थी। बहराम उसे खूनखार नज़रों से घूरते एकदम से उसका बाजू जकड़ते उसे अपनी सिमत खींच गया।
अगर तुम्हें चोट ना आई होती ना गुलबहार खान, तो दो सेकंड में तुम्हारा दिमाग और तुम्हारी चलती ज़ुबान को ठिकाने लगा देता। वो बिफरा हुआ उसके चेहरे को अपनी गर्म सांसों से झुलसाता एक एक लफ्ज़ पर जोर देते बोला। लहू रंग आंखों में छाई सर्द मोहरी देखते गुलबहार खान के पूरे वजूद में सरसराहट फैलती चली गई। बदन पर लर्जाहट सी तारी हुई, जिसे काबू करने के लिए वो दांत शिद्दत से भींच गए। बहराम उसकी भीगी आंखों में देखते बिना लम्हे की ताखीर किए उसे बाजुओं में भरता कमरे से बाहर निकला। बहराम खान, कहाँ जा रहा है तुम और गुल क्यों रो रहा है? कमरे से निकलती दी जान के कदम बहराम खान ज़ादा को देखते थमे। वो उनके कमरे के करीब से गुजरता एकदम रुका। गुलबहार खान को रोता वो देख चुकी थी, जब भी उनकी बेचैनी मज़ीद बढ़ी। वो अब तक बहराम खान और गुलबहार के बीच हुए हादसे से नावाकिफ़ थी। दी जान, इसका हाथ जल गया। आप पूछें किस वजह से इसका हाथ जला है, वगरना मैंने पूछा तो अच्छा नहीं होगा। वो उन्हें संजीदगी से देखते सर्द लहजे में बोला। दी जान उसके लहजे से ज़्यादा उसकी आंखों में उतरते गुस्से पर हैरान थी। बहराम खानज़ादा लंबे लंबे डग भरता सबको हैरान करता पोर्च की तरफ बढ़ा था। नाजिया बेगम, नाजिया खानम, बहराम खानज़ादा की पुश्त को देखते दी जान ने आवाज़ दी थी। सर्द आवाज़। नाजिया खानम को पुकारते कदम बावर्ची खाने की सिमत उन्होंने बढ़ाए। कमरा समेटते दरखानी ने ठंडी सांस भरते बेड पर औंधे मुंह लेटे ज़रक खानज़ादा की चौड़ी पुश्त को देखा। घड़ी पर वक्त देखा तो सुबह के दस बज रहे थे। ज़रक फजर की नमाज पढ़कर दोबारा से सो गया था, जबकि दरखानी नहीं सोई थी। कुरान पाक की तिलावत करने के बाद वो किचन में जाकर ज़रक खानज़ादा के लिए अपने हाथों से नाश्ता तैयार करके कमरे में आई, मगर वो अब तक सो रहा था। साहब उठ जाएं। वो धीमे कदमों से चलती बेड के नज़दीक पहुंचते उसके शाने पर हाथ रखते बोली। ज़रक खानज़ादा यूं ही चित लेटा, मुंह मज़ीद तकिए में छुपा गया। साहब, दरखानी की बड़ी बड़ी आंखें मज़ीद फैली। वो जैसे ही उसे जगाने की गर्ज से झुकी, ज़रक खानज़ादा ने उसकी कलाई को जकड़ते उसे तेज़ी से अपने पहलू में गिराते एक हाथ उसकी नाजुक कमर के करीब बांधा। सर उसके सीने पर रखते वो आंखें फिर से मूंद गया। दरखानी का सांस उसके अमल से सीने में उलझा। वो घबरा कर आंखें फैलाए सुर्ख चेहरे समेत उसे खुद से दूर करने लगी। इतनी खूबसूरत सुबह को तुम दूर रहकर बर्बाद कर रही थी मिसेस, वो यूं ही आंखें मूंदे गंभीर लहजे में बोला। दरखानी की घबराहट और शर्म अरूज पर थी। वो लरज़ती कांपती अपने सीने पर मौजूद उसके सर को देखते लब बुरी तरह से कुचलने लगी। आपको दफ्तर नहीं जाना आज? कुछ जब कुछ बात ना बन पड़ी तो उसका ध्यान खुद से हटाने की गर्ज से बोली। ज़रक के लबों को मुबहम सी मुस्कुराहट ने छुआ। मेरी जान, दफ्तर नहीं हॉस्पिटल, तुम्हारा शौहर डॉक्टर है और अपनी शादी के लिए मैंने पहले एक हफ्ते की छुट्टी ले रखी है। तुम अपना सुनाओ, तुम अपना सुनाओ, कहाँ जाने के इरादे हैं? वो उसकी मज़ाहमत करते वजूद को शिद्दत से हिसार में जकड़ते अपनी सुख्त अपनी सुर्ख रतजगे की सुर्खी से भरपूर मखमूर निगाहें दरखानी के हसीन चेहरे पर टिकाए बोला। मैं मैं तो कहीं नहीं जा रही, आप उठ जाए, मैंने नाश्ता बनाया आपके लिए।
वो उसे अपनी गर्दन पर झुका महसूस करते उजलत भरे अंदाज में बोली, ज़हे नसीब तो मतलब ये खूबसूरत सुबह मज़ीद खूबसूरत हो गई आज। ज़हे नसीब तो मतलब ये खूबसूरत सुबह मज़ीद खूबसूरत हो गई आज तो। वो झुककर उसकी ठोड़ी पर लब रखते मुस्कुरा कर बोला तो दरखानी की नज़रें मज़ीद झुकी थी। ज़रक खानज़ादा की बेबाकियों के सामने वो महज नज़रें ही झुका सकती थी। खानी मैं साहब नहीं, तुम्हारा शोहर हूँ, तुम मुझे ज़रक कहा करो। तुम्हारे लबों से मेरा नाम सुनकर मेरे दिल को राहत मिलेगी। वो उसकी कलाई पर सजे ब्रेसलेट पर लब रखते मोहब्बत पाश लहजे में बोला तो दरखानी एक लम्हे के लिए नज़रें उठाए उसे देखती रही और फिर फ़ौरन नज़रें झुका गई। खूबसूरत सफ़र की खूबसूरत सुबह मुबारक हो मिसेस खानज़ादा। ज़रक उठते उसकी पेशानी चूमता गंभीर लहजे में कहते वॉशरूम की सिमत बढ़ा। उसके उठते ही दरखानी ने अपनी बेतरतीब धड़कनों पर हाथ रखते अपने दो सौ की स्पीड से धड़कते दिल को संभाला। खुश आमदीद मेरा भांजा, कैसा है तुम बेटा? गाड़ी पोर्च में रोकते वो बख्त के साथ हवेली की बैठक में पहुंचा था। उन्हें देखते हुए भी चम उन्हें बैठे हुए भी चंद लम्हे ही गुजरे थे जब यूसुफ रज़ा खान दरवाजे से अंदर आते पुरजोश से अंदाज में बोले। दरक मुस्कुरा कर उनके इस्तकबाल के लिए उठकर खड़ा हुआ और उनसे गले मिला। बिल्कुल ठीक हूँ मामू जान, आप कैसे हैं? वो मुस्कुरा कर बोला तो यूसुफ खान उससे जुदा होते सोफे पर बैठी बख्त को देखने लगे जो कुछ नर्वस सी बैठी थी। शादी का बहुत बहुत मुबारक हो तुम दोनों का बच्चा। वो बख्त के सर पर हाथ रखते शफकत से बोले। खैर मुबारक। वो हल्का सा मुस्कुरा कर बस इतना ही बोल पाई थी। दरक खानजादा के मामू उसे सबसे ज़्यादा चाहते थे और वजह वही और वजह वही थी। उनकी बेटी के लिए उन्हें दरक बचपन से दामाद के रूप में पसंद था। बख्त भी ये बात जानती थी मगर उसे अंदाज़ा न था कि वो इतना अच्छा बर्ताव करेंगे उसके साथ। तुम दोनों आओ हमारा साथ, सफ़र से थक गया होगा तुम दोनों, कमरा में आराम कर लो। उनके कहने पर दरक ने सर असबात में हिलाते बख्त को देखा जो शॉल संभालते हुए उठी थी। वो दोनों उस उनकी हमराही में चलते हवेली के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गए जहाँ सामने से उसी सिमत आती गुलाली और बानो खानम को देखते वो दोनों रुके थे। शादी मुबारक हो खान। बानो खानम ने उसके सर पर हाथ रखते सुर्ख नज़रों से बख्त को देखा। उस खूबरू मर्द के साथ उन्होंने अपनी बेटी को सोचा था मगर आज वहाँ बख्त खड़ी थी उसके पहलू में, उसकी दुल्हन की जगह पर। शुक्रिया मुमानी जान, दरक ने मुअद्दबाना अंदाज में कहा था। दरक आओ हम तुमको अपना नया घोड़ा दिखा लाता है। गुलालई तुम भाभी को लेकर कमरे में छोड़ आओ। यूसुफ खान को अचानक याद आया, वो घोड़ों के शौकीन थे और उन्हीं की तरह ये शौक दरक खानजादा को भी मिला था। घोड़े के जिक्र पर ही वो उजलत में कदम उठाते यूसुफ खान से पहले ही सीढ़ियाँ फलांगने लगा। हम खाना का बंदोबस्त कर ले गुलालई, तुम बख्त को कमरा में छोड़ दो। बानो खानम ने गहरी सांस भरते कहा। बख्त ने एक निगाह उस लड़की पर डाली जो बमुश्किल अट्ठारह साल की थी। खूबसूरत आंखें, लंबे बाल, सुर्ख सफ़ेद रंगत, दरमियाना कद, वो वाकई खूबसूरत थी। ऐसा क्या देख रहा है तुम बख्त, हम खूबसूरत नहीं हैं। अगर होता तो दरक हमको छोड़कर तुमसे शादी ना करता। गुलालई की आंखें नम होने लगी।
बख्त हैरत से उस छोटी सी लड़की को देख रही थी। बख्त हैरत से उस छोटी सी लड़की को देख रही थी जो दिल में कितना गम जाने पाले बैठी थी। उसकी आंखों में साफ नफरत थी बख्त खान के लिए। ये सच नहीं है गुलालई, दरक को दी जान ने मजबूर किया, वरना वो कभी भी इंतहाई कदम ना उठाता। बख्त को दुख हुआ था उसके रोने पर। गुलालई अचानक से हंसी थी। बख्त हैरत से उसे हंसता देखने लगी। गुलालई ने एक निगाह बख्त खान पर डाली। स्याह बड़ी बड़ी आंखें, सुतवा नाक, दराज कद, मुतनासिब सरापा, सुर्खो सफ़ेद रंगत में वकार था। वो गुलालई से कई दर्जे खूबसूरत थी। तुम सच में पागल है बख्त खान, क्या तुम नहीं जानता हम खान हैं और हमारा मर्दों को मजबूर नहीं कर सकता कोई बख्त खान। अगर तुम उससे निकाह किया है इसका मतलब वो तुमसे दिल से शादी किया है, मजबूरी में नहीं। गुलालई के सपाट लहजे में कहने पर बख्त का चेहरा शिद्दत से सुर्ख पड़ा। आंखों के सामने दरक खानजादा का चेहरा लहराया और शिद्दत भरे अल्फाज गूंजे। वो लब भींचे खामोश खड़ी रही थी। आओ हम तुमको कमरा में छोड़कर आता है, गुलालई संजीदगी से कहती आगे बढ़ गई थी। बख्त खामोशी से उसके पीछे चलने लगी।